एक बार एक कुम्हार घड़ा बनाता था और घड़ा बेचता था। उस कुम्हार से एक व्यक्ति हमेशा घड़ा खरीदने आता था। वो सरपंच हो गया फिर वो व्यक्ति। और सरपंच जी, आप आपको देखकर नहीं बोल रही हूँ मैं। तो सरपंच था वो व्यक्ति तो कुम्हार चूँकि इससे हमेशा इनकी मुलाकात होती थी, हमेशा इसकी दुकान पर आता था और देखता था कि दिन प्रतिदिन वो वो अमीर होता गया, अमीर होता गया और बहुत पैसे वाला हो गया। और कुम्हार के मन में आता कि मैं इतना घड़ा बेचता हूँ, इतना मेहनत करता हूँ, दिन रात मेहनत करता हूँ, लेकिन मेरे पास तो वही गरीबी की गरीबी रहती है, मेरे पे पैसा नहीं बढ़ता। तो सरपंच से पूछता है कि तुम्हारे पास ऐसी कौन सी मशीन है जिससे कि तुम इतना पैसा इतने जल्दी बना लिए तुमने, और मैं देखो इतने बरसों से लगा हुआ हूँ, लेकिन श्रम ने कोई परिणाम नहीं लाया मेरा। तो क्या तुम्हारे पास पैसे बनाने की मशीन है? तो सरपंच ने बोला कि तुम भी बना सकते हो। कैसे बना सकता हूँ? तुम्हारे पास भी है। कैसे? तुम जो घड़ा बना रहे हो ना, तुम एक काम करो, एक हजार रुपये मुझे बना दो, एक हजार नोट चाहिए मुझे। मिट्टी से कैसे बनाऊंगा? बोले बना सकते, तुम बनाओ तो सही, तुम बना सकते हो मिट्टी के रुपए, तुम मुझे एक हजार रुपये बना के दो। कुम्हार सोचा ठीक है, मजाक कर रहा होगा ये सरपंच, कुछ दिन बाद देखेंगे। लेकिन सरपंच को रोज कुम्हार जब घड़ा बेचने बाजार में जाता तो रोज मिलता और सबके सामने कहता, भाई मेरे हजार रुपए तो दो। और कुम्हार भी हंस के टाल देता, बोलता दे देंगे, जल्दी भी क्या है ऐसी। और फिर और फिर दूसरी जगह दूसरे बाजार जाता, क्योंकि हर रोज हर जगह बाजार भी लगता था, अलग अलग वो जगह जाता, तो सरपंच वहां फिर पहुंच जाता और कुम्हार से कहता, भाई मेरे हजार रुपए तो दो। फिर वो कुम्हार कहता, इतनी भी जल्दी क्या है भाई, दे देंगे तुम्हें, हजार रुपए दे देंगे। सारे लोग सुनते। एक दिन सरपंच ने कह दिया, सभा बुलाई और बोला कि भाई इसने मेरे हजार रुपए मुझे वापस करना दे नहीं रहा, इसने मेरे को वापस नहीं किए, इस, मेरे हजार रुपए इसके पास हैं। बाकी सब लोग तो रोज सुनते ही थे। कुम्हार बोला, सारे लोग गवाह में इकट्ठे हो गए, वो जो लोग सुनते थे कि सरपंच रोज पैसे मांग रहा हजार रुपए, तो उनको तो प्रमाण था, वो गवाह सारे इकट्ठे हो गए। सरपंच ने कहा कि लाओ मेरे हजार रुपए।
उसने बोला, कुम्हार ने, भाई कैसे तुमने तो मेरे को मिट्टी से बनाने के लिए रुपए बोले थे कि मिट्टी, तो लोग बोलते ये कोई सफाई है, मिट्टी का रुपए क्या सरपंच पागल है जो हजार रुपए मिट्टी के बनाने बोलेगा? ये कुम्हार झूठ बोलता है। यद्यपि कुम्हार सच बोल रहा था कि भाई इसने मेरे को मिट्टी के रुपए बनाने बोले थे, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं। सरपंच कैसे पागल है क्या, ये जो मिट्टी के रुपए मांगेगा तुमसे हजार हजार रुपए मिट्टी के कौन बनाने बोलेगा और किस काम के इसके? तुम झूठ बोल रहे हो, इनके रुपए दो, हजार रुपए नहीं तो तुम गांव से निकाल देंगे। अब उसको देना पड़ा, कुम्हार को हजार रुपए उसे देने पड़े। सरपंच ने फिर उसे अकेले में बुलाया और बोला, देखो ये मशीन है मेरे पास, बोलने वाली मशीन, जो बोल के झूठ को सच कर देती है। एक ही बात को जब रिपीट करते हैं, बार बार रिपीट करते हैं, तो झूठ सच हो जाता है। हिटलर का तो वचन ही था ना कि बार बार किसी चीज को रिपीट करो तो वो सच प्रतीत होने लगता है। हम जब पैदा होते हैं, एक बच्चे की तरह कोई इस जगत में आता है तो अपने शुद्ध चैतन्य स्वभाव में स्थित होता है और अपने आप को वो किसी और के रूप में देखता है, एक व्यक्ति की तरह, ठीक साक्षी में जीता है वो उस समय। बच्चा गिरता है तो कहता है मुन्ना गिर गया, मुन्ने को चोट लग गई। बच्चे को भूख लगती तो वो नहीं कहता कि मुझे भूख लगी, वो कहेगा मुन्ने को भूख लगी है। बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कहता मुन्ने को ये प्रॉब्लम है, मुन्ने का पेट दुख रहा है। लेकिन वो नहीं कहता मेरे को भूख लगी, मुझे प्यास लगी है, ये नहीं कहता। उसे सिखाया जाता है, तुम, तुम बोलो कि मुझे भूख लगी है, मुझे प्यास लगी, भाषा सिखाते हैं हम उसे। और ये भाषा सिखाते सिखाते ऐसा हो जाता है कि ये मुझे इतना सच प्रतीत होने लगता है, ये मुझे जो कि ऐसा गलत से तादाद में बिठा देता है ये एक शब्द मुझे, कि नींद में भी दस लोग सोए रहे तो दस लोगों में से अगर नाम लिया जा रहा है इस व्यक्ति का, मुन्ना का, तो ये मुन्ना ही उठेगा, बाकी नौ नहीं उठने वाले। इतना सबकॉन्शियस में इतना गहरा चला गया, रिपीटिशन करते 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 करते, एक झूठ का रिपीटिशन करते करते गलत से तादाद में बन गया और हम अपने आप को अलग थलग मान बैठे। एक हमारा अहंकार, एक हमारी एंटाइटी, एक द्वीप की तरह हम अलग हो गए, अलग थलग। अब जब मैं अलग हूँ, सबसे अलग हूँ, तो मैं अपने लिए कॉम्पिटिटिव भी होंगी लोगों से, महत्वाकांक्षा भी होगी, ईर्ष्या भी होगी, द्वेष भी होगा, लड़ाई भी होगी, क्रोध भी होगा, सब कुछ होगा। क्यों? मैं सबसे अलग हूँ, मुझे अपनी सत्ता बचानी है, बाकी सब मेरे दुश्मन है। ये, ये भाव पैदा हो गया। वो जो प्रेममय स्वरूप लेकर हम आए थे, ये सारी चीजें प्रकट हो गई एक गलत तादाद में करने से, और वो भी क्यों? हमारे रिपीटिशन से। तो क्या एक गलत रिपीटिशन जो हमको गलत से तादाद में करा देता है, काम चलाओ रिपीटिशन कहना ही पड़ता, अगर नहीं भाषा सिखाते तो भी बात नहीं बनती। तो जब हम एक शब्द से गलत एसोसिएशन में चले जाते हैं, सब सत्ता से, अस्तित्व से, सबसे टूट कर अलग थलग हो जाते हैं, तो क्या हम एक सही रिपीटिशन से, एक सही जाप से इस गलत के तादाद में को नहीं तो के पार नहीं आ सकते क्या? जिस चीज ने हमें फंसाया उससे हम वापस तो लौट सकते उसी विधि से। भगवान कृष्ण एक जगह बोलते हैं कि मैं, मेरे लिए कोई प्रिय नहीं है, मेरे लिए कोई अप्रिय नहीं है, लेकिन जो मेरा प्रेम से जाप करते हैं मैं उनमें प्रकट हो जाता हूं और वे मुझ में प्रकट हो जाते हैं। मैं उनमें प्रकट हो जाता हूं और वो मुझ में प्रकट हो जाते हैं। कैसे? जैसे एक बीज है, है ना? अब बीज है, बीज को जमीन में गड़ाएंगे, जमीन में खाद पानी, दो, दो बीज है, एक संदूक में, एक बीज संदूक में पड़ा है और एक बीज हमने निकाल लिया और उसको जमीन में गड़ा दिया, उसको खाद दिया, पानी दिया, सब कुछ मिला उसे, अब वो अंकुरित हो गया, पेड़ बन गया। तो क्या ये पेड़ जब बना तो इसमें, इसमें क्या आकाश नहीं आया? जिस आकाश से वो धूप ले रहा था, हवाएं ले रहा था, सब कुछ, क्या मिट्टी ले रहा था जिस जमीन से, क्या ये सब इसमें प्रकट नहीं हुई इस पेड़ में? सब कुछ इसमें है ना। एक पेड़ में आकाश भी है, मिट्टी भी है, पानी भी है, हवाएं भी, सांस भी ले रहा है वो, तो हवा भी है, सब कुछ है उसमें, सब कुछ उसमें प्रकट हो गया और वह सब के भीतर उसे जाना पड़ा, हमने उसे उसमें गड़ाया। लेकिन दूसरे बीज को अगर हम ले जाएं तो दूसरा बीज को बताएं कि भाई ये तुम ही हो, तो पेड़ को देख के बीज बोलेगा मेरे ऊपर व्यंग कर रहे हो तुम, मैं कैसे ये हो सकता, इसके ऊपर इतने सारे पंछी, इतनी इतनी तितलियां मंडरा रही हैं, ऐसी हवाएं चल रही हैं, ऐसा, ऐसा उत्सव मन रहा है, इस वृक्ष के नीचे इतने लोग छाएं ले रहे हैं और मेरी, मेरी क्या औकात है, तुम मुझ पर व्यंग करते हो। उसको भरोसा हो ही नहीं सकता कि ये मेरी ही, मेरा ही भविष्य है, क्योंकि वो तो संदूक में बंद था, उसे वो परिस्थिति नहीं मिली और उसमें वो वृक्ष प्रकट नहीं हुआ। वही कृष्ण कहते हैं कि मैं सबके भीतर एक रूप से व्यापक हूं, सर्वव्यापी हूं, सबके भीतर वैसा ही का वैसा हूं, मेरे लिए कोई प्रिय नहीं है और कोई अप्रिय भी नहीं है। जब प्रेम पूर्णता में जाता है तो फिर, फिर कोई प्रिय भी नहीं बचता, फिर कोई अप्रिय भी नहीं बचता, याद रखना। क्योंकि जब कोई व्यक्ति अगर प्रिय है तो कल को अप्रिय भी हो सकता है, तो उतनी देर तो मैं अप्रेम में चली गई, लेकिन जब प्रेम पर पूर्णता में पहुंच गया तो वह प्रिय और अप्रिय नहीं बचते, फिर एक ही जस्ट प्रेम ही बचता है।
लेकिन भगवान कृष्ण कह रहे हैं कि मुझे जो भजेगा तब मैं उसमें प्रकट दिखाई दूँगा। इसलिए बुद्ध हमें अलग दिखाई देते हैं, महावीर हमें बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं, भगवान राम अलग दिखाई देते हैं, भगवान कृष्ण अलग दिखाई देते हैं, हमसे बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं। हमें बिल्कुल भरोसा हो ही नहीं सकता क्यों उनमें अवतरण हुआ। उनमें भी वही वही संभावना। ओशो बार बार हमें यही याद दिलाते, सबके भीतर वही संभावना है। और उसी संभावनाओं को अगर हम खाद पानी देंगे, खाद पानी है भजना, भजन, भजना, याद, हर बात में स्मरण, किसका स्मरण कर रहे हैं, खा रहे, पी रहे, चल रहे, फिर रहे, सो रहे, सब तरफ जब प्रभु स्मरण से हम ओतप्रोत हो जाते हैं तो ये स्मरण जो है, ये भजना जो है, ये जमीन बन गई हमारी चेतना के लिए। और ये चेतना इसमें जब इस जमीन में में जगह पाती है तो फिर एक दिन इसमें परमात्मा प्रकट हो जाता है। ऐसे आमने सामने कुछ नहीं बात बनेगी, ऐसा कुछ प्रकटीकरण ऐसा है, एक दर्पण रखा है, उस दर्पण के समानांतर दूसरा दर्पण रखा हुआ है, दो आईने आमने सामने हो गए, चेतना और परमात्मा आमने सामने हो गए, तो इन्फिनिटी, एक आईना दूसरे को रिफ्लेक्ट कर रहा है, वही आईना फिर और रिफ्लेक्शन में जा रहा, आईने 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 आईने, अनंत। ऐसे हमारे भीतर वो प्रकटीकरण दिखाई देने लगता है। लेकिन कार्य हमें करना क्या है, एक संकल्प से भरना। अगर एक बीज जो अब उधर संदूक में बंद है और तो उसको संकल्प लेना होगा जमीन में गड़ने का, उतना करना होगा। अगर हम उतना नहीं करेंगे तो हम हम अपनी संभावना को चूक कर हमेशा प्रभु से वंचित रहकर दुख में डूबे रहेंगे और जो हम अपनी संभावना लेकर आए हैं उसे खोकर रोते हुए इस जगत से जाएँगे। तो अपनी संभावना की याददाश्त हमें गुरु दिलाता है। सदगुरु की मौजूदगी, उसकी वाणी हमें सब कुछ याद दिलाती है।